माना जाते हैं जिनके स्वागत के लिए शायद हम तयार नहीं होतें कई बार तो जगह कम होने की वज़़ से हम 4 या 5 लोगों के लिए बना डाइनिंग टेबल ही अफोर्ड कर पाते हैं ऐसे वक्त जगह बचाने के लिए फिले डाइनिंग टेबल एक बेस्ट आप्सन साबित हो जाता है पहली दफा देखने के बाद ऐसा लगेगा जैसे इस पर जादा से जादा चार लोग ही खाना खा सकेंगे पर इस टेबल में इस तरह से विवस्था की गई है कि ये नीचे से भी खुल जाए नीचे से खुलने के बाद फरनीचर के और भी जादा पटल खुल जाते हैं जिससे ये टेबल जो की चार लोगों के लिए बैठने के लिए हुआ करता था जैसे की लेकटॉप खोल के बैठना, बेठ पर खाना खाना ऐसे लोगों के लिए सबसे बहतर आप्शन है बेठ चिल ये प्रोड़क्ट ये प्रोड़क्ट बेठ पर ही खास तरह का टेबल तयार कर देता है जो आपको कई सारे काम बैठे बैठे या सोई हुए भी करने की सुविधा मुहया कराता है इसके इस्तिमाल के बाद आपका खाना कभी भी बेठ पर नहीं गिरेगा इस टेबल पर चार USB चार्जिंग पोर्ट हैं जिससे आप मुबाइल या लैक्टॉप चार्ज कर सकते हो इसके दो ड्रावर्स में आप लैक्टॉप, मुबाइल चार्जर या कुछ भी रख सकते हो बेठ सिल पे अलग-अलग लाइटिंग की सुविधा मौजूद है इसलिए इससे कंफोर्टेबल बेठ शायद ही कोई आपके लिए हो सकता है ये बेठ एक बैक से भरा होता है जिसे आप जब चाहे तब बेठ बना सकते हैं सिर्फ दो मिनिट के अंदर ही ये बेठ अपने आप हवा से भर जाता है इस पे बने 48 तरह के मुलायम वेस्टन आपके नीन का खाशा ख्याल रखते हैं जमीन से करीब 2 फिट उचाई होने की वज़र से कोई भी व्यक्त इसका मज़ा ले सकता है आपके नीन पूरी हो जाने के बाद आप इसे वापस बैग में भर घर ले जा सकते हो इसके कीमा शुरू होती है 18,900 रुपै से लेके आगे तक पूरी तरह से लकडियों से बने इस प्रोड़क्ट की बनावत इतनी लाजवाब है कि हर कोई इसे अपने घर में देखना चाहेगा जब चाहे तब आप इस टेबल को किसी कोने में खड़ा कर सकते हो और ज़रूरत पढ़ने पर इसे मोड के इसका छोटा सा भी टेबल बना सकते हो इसी प्रकार के मेकेनिजम का यूज कर बनाये गया है राइजिंग स्टूल और राइजिंग सोफा राइजिंग सोफा पे बैठने के बाद ऐसे लगता है कि जैसे आप बने बनाये लकडियों के धाचे पे बैठे हो पर गजब की बात ये है कि इसे सिकोडा भी जा सकता है अगली बाल जब आप किसी जगँ घूमने जाओ तो इसे जरूर ले जाना किसी टेबल को लपेटा भी जा सकता है ये इमेजिन करना ही हमारे लिए मुश्किल होगा अगर वो टेबल लकडी का हो तब तो विश्वास ही नहीं होगा इसे देखने के बाद ऐसा लगता है जैसे ये कपड़ा है जो लकडियों से बना होगा पर असल में ये लकडियां ही है जिनने इस तरह से डिजाइन किया गया है जो रोल कर सकें जिनने लपेटा जा सकें इसे बस खीचने की बाद टेबल की लंबाई कई गुना बढ़ जाती है